सभी व्यूअर्स का मेरे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। transformer maintenance का ये जो वीडियो है वो एक रिपीट वीडियो है, लेकिन इससे पहले जो मैंने transformer maintenance का वीडियो अपलोड किया था वो टोटली इंग्लिश में था। तो काफ़ी सारे व्यूअर्स का ऐसा डिमांड था कि इस वीडियो को transformer maintenance के जो टॉपिक है उसको हिंदी में पब्लिश किया जाए। तो इसलिए आज इस वीडियो को पार्ट वाइज में मैं डेली maintenance checklist के हिसाब से हिंदी में अपलोड कर रहा हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला transformer का डेली चेक पॉइंट है कि transformer में ऑयल का जो लेवल है उसको चेक करते रहना है। तो ऑयल transformer में कहाँ पे स्टोर रहता है, एक तो है उसका मेन कंजर्वेटर टैंक और दूसरा है उसका ऑयल टीसी का टैंक। नीचे दिखाए गए transformer के फ़ोटो में जो रेड मार्क मैंने अभी दिखाया है वो transformer का कंजर्वेटर का मेन टैंक है। कुछ ट्रांसफार्मर्स में इसी कंजर्वेटर टैंक के दो हिस्से करके एक में मेन टैंक का ऑयल रहता है और दूसरे में OLTC टैंक का ऑयल रहता है। OLTC का मतलब ये है कि उसका ऑन लोड टैप चेंजर जो है उसका मैकेनिज़्म, उसमें जो ऑयल यूज़ होता है उसका एक सेपरेट टैंक OLTC टैंक कहलाता है। छोटे साइज़ के transformer में OLTC टैंक नहीं रहता है, वो सिर्फ बड़े साइज़ के transformer में ही दिया जाता है। अभी राइट साइड का जो फोटो है उसमें transformer का मैग्नेटिक ऑयल लेवल गेज दिखाया है। ये मैग्नेटिक ऑयल लेवल का गेज है वो transformer के टैंक में अभी कितना ऑयल का लेवल है वो हमें दिखाता है। जैसे कि अभी आप उसमें देख रहे हैं तो उसमें एम्प्टी से लेके फुल तक का इंडिकेशन दिखाया है और बीच में one by fourth, one half, three by fourth और फुल का इंडिकेशन उसमें आ जाता है। तो अभी जो इंडिकेशन है वो फुल के नज़दीक में दिखाया गया है, लेकिन जब भी transformer का ऑयल लेवल कुछ प्लस माइनस अप डाउन होगा तो ये जो उसका पॉइंटर है वो उस हिसाब से उसका लेवल दिखाएगा। आइडियली transformer का ऑयल का लेवल है वो 30 डिग्री फिलिंग ऑयल का जो लेवल जहाँ पे दिखाया है वहाँ तक होना चाहिए, ताकि जब transformer का टेम्परेचर बढ़े तो बाकी का जो ऑयल लेवल है उसका वॉल्यूम बढ़ेगा और वो ऑयल transformer के मेन टैंक में से कंजर्वेटर में आएगा।
और जब transformer का ऑयल का टेम्परेचर कम होगा, तब ये ऑयल का वॉल्यूम भी कम होगा और वो ऑयल कंजर्वेटर टैंक में से मेन टैंक में रहेगा। तो ऐसे transformer का जो मेन टैंक है, उसमें ऑयल तो होगा ही, लेकिन जो एक्सेस ऑयल है, वो कंजर्वेटर टैंक में कितना भरा है, उसका लेवल हमको चेक करते रहना है। transformer डेली checklist का जो दूसरा पॉइंट है, वो ऑयल के लीकेज को चेक करवाना है। जैसे कि नीचे के दो जो फ़ोटोज़ है, उसमें दिख रहा है कि पहले फ़ोटो में transformer का जो मेन टैंक है, उसके ऊपर का जो कवर आता है और वहाँ पे जहाँ पे जॉइनिंग के बोल्ट्स लगे रहते हैं तो वहाँ पे ऑयल का जो लीकेज है वो हमें दिख रहा है। और दूसरा एक पॉइंट राइट वाला जो फ़ोटो है, उसमें रेडिएटर के डाउन साइड में एक जगह पे ऑयल का लीकेज हमें दिख रहा है। तो ऐसे जो ऑयल का लीकेज कहीं पे से भी होता है transformer में, उसको हमें ऑब्ज़र्व करके उसका लीकेज स्टॉप करवाने के लिए सूटेबल एक्शन लेना है। लीकेज को स्टॉप करने के लिए हमें या तो उसके जो जॉइनिंग बोल्ट्स होते हैं वहाँ पे टाइटनिंग करना रहता है, या फिर वहाँ पे अगर गास्केट ख़राब हो गया है तो वो गास्केट को रिप्लेस करना रहता है। तीसरे चेक पॉइंट में हम चेक करेंगे transformer के बुशिंग के ऑयल का लेवल। अभी ये फ़ोटो जो बुशिंग का दिखाया है वो बुशिंग हायर साइज़ के जो transformer होते हैं उसी में इस टाइप के बुशिंग यूज़ किए जाते हैं। जो लोअर साइज़ के transformer होते हैं उसमें पोर्सेलिन टाइप के बुशिंग ही होते हैं जिसमें ऑयल भरा रहता नहीं है। तो ये जो चेक पॉइंट है वो हायर साइज़ के transformer के लिए ही रहता है। जैसे कि इस फोटो में दिखाया है, बुशिंग के टॉप साइड पे एक विजुएबल ग्लास रहता है जिसमें ऑयल का लेवल हम देख सकते हैं। तो वहाँ से इसका ऑयल का लेवल हमको देखते रहना है कि अगर बुशिंग में कोई क्रैक के वजह से इसका ऑयल का लेवल कम तो नहीं हो गया है। transformer का चौथा डेली चेक पॉइंट हम देखेंगे कि transformer का OTI और WTI यानी कि ऑयल टेम्परेचर इंडिकेटर और वाइंडिंग टेम्परेचर इंडिकेटर है, उसमें कितना टेम्परेचर दिखाया जा रहा है। नीचे के फ़ोटो में आप देख रहे हैं वो ऑयल टेम्परेचर का इंडिकेटर है, वो फर्स्ट है, और सेकंड वाला जो दिखाया है वो WTI का इंडिकेटर मतलब कि वाइंडिंग टेम्परेचर का इंडिकेटर है।
transformer के ऑयल का और वाइंडिंग का जो टेम्परेचर है वो विद इन लिमिट्स रहना चाहिए। अगर उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है तो transformer में अलार्म और ट्रिप आना चाहिए। ऑयल का टेम्परेचर वाइंडिंग के टेम्परेचर से कम आएगा क्योंकि ऑयल है वो कूलिंग मीडियम है और एक इंसुलेटर की तरह काम करता है। ओटीआई और डब्ल्यूटीआई के इंडिकेटर्स में अलार्म और ट्रिपिंग का जो सेट पॉइंट है उसमें फाइव डिग्री जितना डिफरेंस रहता है। जैसे कि ओटीआई का अलार्म जो है वो 90 डिग्री पे सेट किया है तो उसका ट्रिपिंग जो है वो 95 डिग्री पे सेट किया होता है। transformer के पाँचवें डेली चेक पॉइंट में हम transformer का जो लोडिंग है मतलब कि transformer में से कितना एम्पियर फ्लो हो रहा है उसको चेक करेंगे। transformer में से कितना एम्पियर फ्लो हो रहा है वो हम दिखाए गए फ़ोटो के हिसाब से कंट्रोल रूम में अगर डेस्कटॉप पे उसका कॉन्फ़िगरेशन लिया है तो उसमें भी चेक कर सकते हैं, या फिर transformer का जो रिले है उसमें भी हम transformer में प्राइमरी और सेकेंडरी में कितना एम्पियर फ्लो हो रहा है वो चेक कर सकते हैं। और इस चेक पॉइंट का जो पर्पज़ है वो ये है कि transformer है वो ओवरलोडेड condition में तो नहीं चल रहा है, उसको हम वेरीफाई करते हैं। छठा पॉइंट हम चेक करेंगे transformer के सिलिका जेल ब्रीदर की condition. सिलिका जेल ब्रीदर के अंदर जो सिलिका है वो ब्लू कलर की होनी चाहिए। अगर वो पिंक कलर की हो चुकी है तो सिलिका जेल का हीटिंग या फिर उसका रिप्लेसमेंट हमें करना चाहिए। transformer का जो ब्रीदिंग एक्शन है वो सिलिका जेल ब्रीदर के थ्रू होता है। ये ब्रीदर है वो transformer के कंजर्वेटर टैंक के साथ कनेक्ट रहता है। जब भी एटमॉस्फेरिक एयर transformer के कंजर्वेटर टैंक के अंदर जाती है तो उस टाइम पे वो हवा सिलिका जेल ब्रीदर के थ्रू होके जाती है। तो उसकी वजह से क्या होगा कि transformer के अंदर जो हवा जाती है उसमें से जो भी मॉइस्चर है वो सिलिका जेल पकड़ लेगा। तो उसके हिसाब से जो transformer का जो ऑयल है वो विदाउट मॉइस्चर लंबे टाइम तक हम रख सकते हैं। जब ये सिलिका जेल ब्लू कलर में से पिंक कलर हो जाता है तो उसका मतलब ये हो गया है कि जितना मॉइस्चर इसमें से पास हुआ है उसमें सिलिका जेल है वो उसका अब लिमिट आ गया है, वो उसके ज़्यादा और मॉइस्चर को अपने अंदर सोख नहीं सकता है।
इसके अलावा transformer सिलिका जेल ब्रीदर के नीचे की साइड पे एक ऑयल का कप दिया जाता है, जिसमें होल्स रहते हैं। तो इसमें से जो हवा transformer के अंदर जाने वाली होती है, वो सिलिका जेल ब्रीदर के ऑयल कप में से पहले जाती है। तो पहले वो हवा ऑयल के थ्रू पास होती है और वहाँ से फिर वो सिलिका जेल की ओर जाते हुए फिर कंजर्वेटर टैंक में जाती है। तो ऑयल के रहने से उसमें जो डस्ट पार्टिकल्स है वो भी बाहर रह जाते हैं। मतलब जो हवा अंदर transformer के कंजर्वेटर टैंक में जाएगी वो विदाउट डस्ट और विदाउट मॉइस्चर वाली जाएगी। तो हमें ये भी इंश्योर करना रहता है कि transformer सिलिका जेल ब्रीदर उसका जो सिलिका है वो ब्लू कलर का है और उसके अंदर उसके नीचे की साइड पे जो ऑयल का कप दिया है वो उसके लेवल तक ऑयल उसमें भरा हुआ है। सातवां transformer का डेली चेक पॉइंट है वो एक्सप्लोजन वेंट की condition को चेक करना है। एक्सप्लोजन वेंट एक ऐसा डिवाइस है जो transformer को एक्सप्लोड होने से बचाता है। जैसे कि फ़ोटो में दिखाई दे रहा है, एक्सप्लोजन वेंट एक ऐसा पाइप है जो कंजर सॉरी मेन टैंक से आउटर एटमॉस्फेयर की तरफ जुड़ा रहता है। एक्सप्लोजन वेंट के दोनों एंड पे डायफ्राम दिए रहते हैं। अगर transformer में कोई ऐसी इंटरनल फॉल्ट की condition आ जाती है जिसकी वजह से ऑयल का टेम्परेचर और वॉल्यूम एकदम बढ़ जाता है, तो उस condition में अगर उस ऑयल को कहीं पे जाने की जगह ना मिली तो वो transformer को एक्सप्लोड करवाएगा। तो ऐसी condition में क्या होगा कि एक्सप्लोजन वेंट में दिए गए डायफ्राम वो फट जाएँगे और ऑयल को बाहर आने की जगह कर देंगे और transformer को एक्सप्लोड होने से बचाएँगे। तो डेली transformer के एक्सप्लोजन वेंट की condition देखें कि उसमें ऐसी कोई condition तो आ नहीं गई है कि जिसकी वजह से उसका ऑयल बाहर आया है। अभी के जो नए ट्रांसफार्मर्स आते हैं उसमें एक्सप्लोजन वेंट के जगह पे पीआरवी यूज़ करते हैं। पीआरवी और एक्सप्लोजन वेंट का जो डिफरेंस है उसके लिए इससे पहले मैंने एक अलग वीडियो बनाया है, तो आप उसका अगर डिटेल देखना है तो उस वीडियो में जाके देख सकते हैं। transformer का आठवां डेली चेक पॉइंट है transformer के जो कूलिंग फैंस है उसके मोटर्स की नॉइज़ या फिर वाइब्रेशन चेक करना। अब ये जो कूलिंग फ़ैन के मोटर्स होते हैं वो हायर साइज़ के transformer में ही अवेलेबल होते हैं कि जिसमें एक्स्ट्रा कूलिंग की रिक्वायरमेंट रहती है। जो लोअर साइज़ के transformer रहते हैं उसमें कूलिंग फ़ैन दिए नहीं जाते हैं। कूलिंग फ़ैन के जो मोटर्स है वो transformer का टेम्परेचर अगर सडन लिमिट से बढ़ता है तो उस condition में ऑटो में ऑन हो जाते हैं कि जिसकी वजह से transformer का जो टेम्परेचर है उसको नॉर्मल टेम्परेचर पे हम रख सके।
ये जो कूलिंग फ़ैन मोटर्स होते हैं उसमें नॉइज़ और वाइब्रेशन चेक करने का पर्पज़ ये है कि transformer के कूलिंग फ़ैन मोटर्स का अगर बेरिंग फेल हुआ है तो उसको रिप्लेसमेंट करने का हमको पता चले, और वाइब्रेशन उसमें अगर ज़्यादा है तो कहाँ कौन से जगह पे हमको उसका फिटिंग का टाइटनिंग और अलाइनमेंट करना है उसका हमको पता चले। आई होप ये वीडियो आप सबको अच्छा लगा होगा और मैं लाता रहूँगा ऐसे ही टेक्निकल वीडियोस।